नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
Jharkhand के छह लाख किसानों को फसल बीमा का मिलेगा लाभ। सूखे की वजह से परेशान किसानों के लिए राहत भरी खबर है। बता दें, कृषि मंत्री ने सूखा प्रभावित इलाकों में किसानों के लिए बड़ा ऐलान किया है। मिली जानकारी के मुताबिक Jharkhand के छह लाख तिरासी हज़ार नौ सौ बाईस किसानों को फसल बीमा योजना का लाभ मिलेगा। कृषि विभाग ने बताया है कि इसमें 810 करोड़ रुपए की लागत आएगी। बता दें कि लाभुकों ने 2018-19 में खरीफ और रबी फसल के लिए बीमा कराया था। विगत 11 अप्रैल से ही किसानों को योजना के तहत राशि भुगतान शुरू किया गया है। बता दें कि किसानों को राहत पहुंचाने के लिए हाल ही में सरकार ने बीमा कंपनियों के साथ बैठक की थी। राज्य सरकार द्वारा बीमा योजना के अंतर्गत राज्य अंश का बकाया तीन सौ बासठ पॉइंट पाँच जीरो करोड़ रुपए का भुगतान होते ही कंपनियों ने किसानों को राशि भुगतान की पहल की है। बता दें कि सूखा से आर्थिक नुकसान झेलने वाले किसानों को इससे काफ़ी फायदा लाभ पहुंचेगा। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि कुछ तकनीकी खामियों की वजह से पहले किसानों को भुगतान नहीं हो सका था। Jharkhand के चौदह जिले कोरोना की चपेट में। देश में एक बार फिर कोरोना के मरीजों की संख्या में इजाफा हो रहा है। बीते 24 घंटा में इकतीस सौ बाईस नए संक्रमित मरीज मिले हैं। वहीं कोरोना की वजह से ग्यारह लोगों की मौत भी हुई है। देश में सक्रिय मरीजों की संख्या चालीस हज़ार दो सौ पंद्रह पर पहुंच गई है। वहीं Jharkhand में बीते 24 घंटे के अंदर उनतीस नए संक्रमित मरीज मिले हैं। बता दें, राज्य में सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर निन्यानवे हो गई। सात महीने के बाद संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़ी है। 27 सितंबर को राज्य में इसकी संख्या 109 थी। इस दिन राज्य में 11 नए मरीज मिले थे। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी आंकड़े के मुताबिक राज्य के 14 जिले कोरोना की चपेट में हैं। सबसे ज़्यादा कोरोना मरीज राजधानी Ranchi में है। यहाँ सक्रिय मरीजों की संख्या अड़तीस है। वहीं पूर्वी सिंहभूम में पंद्रह, देवघर में तेरह, लोहरदगा में बारह, कोडरमा में पाँच, हजारीबाग में तीन, लातेहार में तीन, dumka में दो, रामगढ़ में दो, पश्चिमी सिंहभूम में दो, चतरा में एक, गढ़वा में एक, गुमला में एक और खूंटी में एक सक्रिय मरीज हैं। Jharkhand बीजेपी आज काला दिवस मनाएगी। मंगलवार को Jharkhand सचिवालय घेराव कार्यक्रम के दौरान बीजेपी कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज का मामला तूल पकड़ रहा है। बुधवार को बीजेपी ने ऐलान किया है कि कार्यकर्ताओं पर लाठीचार्ज के विरोध में काला दिवस मनाया जाएगा। आज प्रदेश के सभी मंडलों में Hemant सरकार का पुतला दहन किया जाएगा। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि Hemant सोरेन सरकार ने बीजेपी के शांतिपूर्ण प्रदर्शन को तानाशाही तरीके से दबाने का प्रयास किया, लेकिन संघर्ष जारी रहेगा। दीपक प्रकाश ने कहा है कि मंगलवार को ऐसा लगा कि पुलिसकर्मी बीजेपी के कार्यकर्ताओं की तरह व्यवहार कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि Hemant सोरेन सरकार जनता का भरोसा खो चुकी है। यही वजह है कि शांतिपूर्ण आंदोलन को दबाने के लिए हिंसा का सहारा लिया गया है।
Jharkhand BJP ने राष्ट्रपति शासन की मांग की। भाजपा ने Hemant सरकार पर आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि Hemant सरकार जनता का विश्वास खो चुकी है। ऐसे में पार्टी कार्यकर्ताओं के खिलाफ उन्होंने हिंसा का सहारा लिया है। दरअसल मंगलवार को सचिवालय घेराव कार्यक्रम के दौरान प्रभात तारा मैदान में सांसद विधायकों ने मांग रखी। उनकी मांग थी कि Jharkhand में राष्ट्रपति शासन लगे और लोकसभा चुनाव के साथ ही Jharkhand विधानसभा चुनाव भी हो। इधर सांसद निशिकांत दुबे ने कहा है कि वे सोरेन परिवार के सभी सदस्यों को जेल भेजवा कर ही दम लेंगे। जानकारी के अनुसार लोकसभा चुनाव के छह महीने बाद ही Jharkhand विधानसभा चुनाव का समय आ जाता है। ऐसे में गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे चुनाव आयोग से आग्रह करेंगे कि दोनों चुनाव साथ साथ हो। पूजा सिंघल भेजी गई जेल, किया सरेंडर। मनी लॉन्ड्रिंग की आरोपी और निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल ने बुधवार को Ranchi ईडी की विशेष कोर्ट में सरेंडर कर दिया है, जिसके बाद पीएमएलए ने उन्हें न्यायिक हिरासत में भेज दिया। बता दें कि पूजा सिंघल को सुप्रीम कोर्ट से मिली अंतरिम जमानत की अवधि आज पूरी हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने 10 फरवरी को उन्हें दो महीने के अंतरिम जमानत पर रिहा करने का आदेश दिया था। अंतरिम जमानत की अवधि खत्म होते ही पूजा सिंघल ने सरेंडर कर दिया। अब उनकी जमानत याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में गुरुवार को सुनवाई होनी है। 10 अप्रैल को Ranchi की विशेष पीएमएलए अदालत ने निलंबित आईएएस पूजा सिंघल के खिलाफ आरोप तय किए थे। ऐसे में आरोपी के तौर पर पूजा सिंघल के मामले की जांच होगी। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में पूजा सिंघल पर पीएमएलए की धारा तीन और चार के तहत अब पूरा ट्रायल चलेगा। Jharkhand खेल नीति के तहत खिलाड़ियों को मिलेगी दस हजार रुपये पेंशन। Jharkhand खेल नीति 2022 के आधार पर राज्य के पूर्व खिलाड़ियों को पेंशन देने की तैयारी शुरू हो चुकी है। इस संबंध में विज्ञापन जारी करते हुए खेल निदेशालय ने पूर्व के खिलाड़ियों से आवेदन मांगा है। मानक के अनुरूप होने पर पूर्व खिलाड़ियों को दस हजार रुपये प्रति माह पेंशन मिलेगी। निदेशालय की ओर से इसके लिए कई मानक भी तय किए गए हैं, जिसके अनुसार पूर्व खिलाड़ियों को तीस अप्रैल तक संबंधित जिला खेल पदाधिकारियों का आवेदन देना है। इसके अलावा खिलाड़ियों के कोच को भी कैश अवार्ड देने के लिए विज्ञापन जारी किया गया। बता दें, खेल निदेशालय के अनुसार राज्य के Arjun awardee, Dronacharya awardee, Dhyanchand awardee, Olympic में भाग लेने वाले खिलाड़ी, कॉमनवेल्थ गेम्स, एशियन गेम्स के पदक विजेता खिलाड़ी जो अब व्यवहारिक तौर पर खेल में नहीं है, पेंशन योजना का लाभ ले सकते हैं। घेराव कार्यक्रम को झामुमो ने बताया फ्लॉप। भाजपा के सचिवालय घेराव कार्यक्रम को सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने फ्लॉप करार दिया है। झामुमो प्रवक्ता विनोद पांडे ने कहा है कि इससे अधिक भीड़ तो नुक्कड़ सभाओं में होती है। सचिवालय घेराव कार्यक्रम में इनके कार्यकर्ता नहीं जुटे तो भाजपा के नेता सरकारी मशीनरी के दुरुपयोग के बहाने बना रहे हैं। झामुमो प्रवक्ता विनोद पांडे ने कहा है कि भाजपा के नेताओं ने मजमा लगाकर पुलिस बल पर पत्थर फेंके। उन्होंने सवाल उठाया है कि यह जांच का विषय है कि पत्थर चलाने का प्रशिक्षण भाजपा अपने कार्यकर्ताओं को कहां देती है। मुट्ठी भर उत्पाती लोगों के सहारे भाजपा राज्य में फिर से सत्ता पर काबिज होने का सपना देख रही है।
बीजेपी के पाँच सांसद, तीन विधायक, पूर्व मुख्यमंत्री सहित इकतालीस पर एफआईआर। सचिवालय घेराव का प्रयास, उपद्रव, पत्थरबाजी और बवाल के मामले में मंगलवार की देर रात Ranchi के धुरवा थाना में कार्यपालक दंडाधिकारी उपेंद्र कुमार के बयान पर प्राथमिकी दर्ज की गई। प्राथमिकी में भाजपा के पाँच सांसद, तीन विधायक, पूर्व मुख्यमंत्री सहित इकतालीस नामजद व अन्य अज्ञात हजारों कार्यकर्ताओं को आरोपी बनाया गया। सभी आरोपियों पर उपद्रव करने, दंगा भड़काने, सरकार के निर्देशों का उल्लंघन करने, सरकारी कार्य में बाधा, अपराध के लिए उकसाने व दूसरे व्यक्ति को नुकसान पहुंचाने से संबंधित धाराओं में प्राथमिकी हुई है। बता दें, कार्यपालक दंडाधिकारी ने अपनी शिकायत में बताया है कि ग्यारह अप्रैल को भाजपा का सचिवालय घेराव का कार्यक्रम घोषित था। इसके लिए Ranchi के उपायुक्त व एसएसपी ने संयुक्त रूप से दंडाधिकारी, अधिकारी व सुरक्षा बलों की तैनाती संबंधित आदेश जारी किया था। कस्तूरबा गांधी स्कूल में वार्डन ने छात्रों को भूखे प्यासे धूप में चार घंटे खड़ा किया। कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय धालभूमगढ़ की वार्डन पर छात्राओं को सुबह नौ बजे से एक बजे तक धूप में खड़ा रखने का आरोप लगा है। आरोप है कि महज कुछ रुपए गायब होने के बाद वार्डन ने छात्राओं को धूप में खड़ा करवा रखा। अब मामला सामने आने के बाद परिजनों ने वार्डन पर कार्रवाई की मांग की है। इस मामले में एक ज्ञापन स्कूल प्रबंधन समिति के अध्यक्ष बैजनाथ सोरेन, पार्षद Hemant मुंडा, विधायक प्रतिनिधि अर्जुन मुंडा, चंद्र हंसा ने धालभूमगढ़ के बीडीओ को सौंपा है। ज्ञापन में कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय धालभूमगढ़ के वार्डन रेखा दास पर शारीरिक और मानसिक प्रताड़ना का आरोप लगाया गया है। बोकारो के स्कूल में जय श्री राम बोलने पर पूरी कक्षा दो दिन के लिए सस्पेंड। Jharkhand के बोकारो जिला स्थित गोमिया में संचालित एक मिशनरी स्कूल में जय श्री राम बोलने पर प्राचार्य ने दसवीं कक्षा के सभी छात्रों को दो दिन के लिए सस्पेंड कर दिया। इनकी डायरी में लिखकर अभिभावकों को मंगलवार को स्कूल बुलाया गया। कुछ अभिभावकों को फटकार लगाई गई। वहीं प्रकरण की सूचना पर विश्व हिंदू परिषद के धनबाद विभाग के मंत्री विनय कुमार ने स्कूल प्रबंधन के खिलाफ जिला शिक्षा पदाधिकारी को पत्र लिखकर जांच कर कार्रवाई की मांग की। विनय ने कहा है कि लोयला इंग्लिश स्कूल में पाँच अप्रैल को दसवीं की कक्षा चल रही थी। इसी दौरान किसी बच्चे ने जय श्री राम बोल दिया। इसके बाद शिक्षक ने सजा के तौर पर सभी छात्रों को अगले चार पीरियड के लिए सस्पेंड कर कक्षा से बाहर कर दिया। Jharkhand के हाई सिक्योरिटी जेल के लिए डीपीआर फाइनल। हजारीबाग में राज्य के पहले हाई सिक्योरिटी जेल के लिए डीपीआर फाइनल हो गया है। सरकार से हरी झंडी मिलने के साथ ही इस जेल का निर्माण कार्य शुरू हो जाएगा। बता दें, Jharkhand के पहले हाई सिक्योरिटी जेल के निर्माण का रास्ता धीरे धीरे आसान होता जा रहा है। सौ करोड़ की लागत से Jharkhand के हजारीबाग में हाई सिक्योरिटी जेल का निर्माण होना है। हाई सिक्योरिटी जेल के लिए अब डीपीआर भी फाइनल कर लिया गया। Jharkhand सरकार से हरी झंडी मिलते ही निर्माण कार्य शुरू कर दिया जाएगा।
घायलों से मिलने पहुंचे केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा। Ranchi में लाठीचार्ज में घायल हुए भाजपा कार्यकर्ताओं से मिलने केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा अस्पताल पहुंचे। अर्जुन मुंडा ने राज्य की सरकार को सत्ता के नशे में मस्त सरकार बताया। उन्होंने कहा है कि जब पहले से सचिवालय घेराव की घोषणा थी, थी प्रशासन को बैरिकेडिंग लगाकर कार्यकर्ताओं को जबरदस्ती रोकने की क्या आवश्यकता थी। बता दें, मंगलवार को हुए लाठीचार्ज और धक्का मुक्की में कई भाजपा कार्यकर्ता घायल हुए हैं। कार्यकर्ताओं के घायल होने की सूचना मिलने के बाद केंद्रीय मंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता अर्जुन मुंडा अस्पताल पहुंचे और घायल कार्यकर्ताओं का हाल जाना। बता दें कि भाजपा कार्यकर्ता पूर्व घोषित कार्यक्रम के तहत सचिवालय घेराव करने पहुंचे थे। हेमलाल मुर्मू ने कहा, बीजेपी से मोह भंग नहीं हुआ। नौ साल बीजेपी में रहने के बाद पूर्व मंत्री हेमलाल मुर्मू ने झामुमो में वापसी की है। झामुमो का दामन थामने के बाद पहली बार हेमलाल मुर्मू पार्टी कार्यालय पहुंचे, जहां उनका ढोल नगाड़े के साथ स्वागत किया गया। हेमलाल मुर्मू ने कहा है कि मैं वापस आया हूं, अब पार्टी के शीर्ष नेतृत्व और कार्यकर्ताओं के साथ मिल बैठकर संवाद होगा और इसके बाद भविष्य की रणनीति तय होगी। बीजेपी से मोह भंग के सवाल पर हेमलाल मुर्मू ने कहा है कि सवाल मोह भंग का नहीं है, बात दरअसल विचारधारा की है, मैं वहां फिट नहीं बैठ रहा था। हेमलाल मुर्मू ने मीडिया के सवालों का जवाब देते हुए कहा है कि घर वापसी करके अच्छा लग रहा है। नई शिक्षा नीति के तहत पास होने के लिए 40 प्रतिशत अंक अनिवार्य। नई शिक्षा नीति के तहत चार वर्षीय स्नातक कोर्स के प्रथम सेमेस्टर का कोल्हान विश्वविद्यालय ने सिलेबस तैयार कर लिया है। इसके साथ विश्वविद्यालय ने अपनी अधिकृत वेबसाइट पर प्रथम सेमेस्टर का सिलेबस अपलोड कर दिया है। विद्यार्थी चाहे तो इसे देख सकते हैं। बता दें, सिंगल मेजर फाउंडेशन लेवल के इस कोर्स में विद्यार्थियों को कुल पाँच पेपर पढ़ने हैं। ये सभी पेपर कुल 500 अंक के होंगे। इनमें प्रत्येक पेपर में पास होने के लिए कम से कम 40 प्रतिशत अंक अनिवार्य है। इस तरह कुल 500 अंक में से पास होने के लिए कम से कम 200 अंक अर्जित करना होगा। धन्यवाद।
यदि।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.